Giggle Land Adventure. एक समय की बात है, स्पार्कलशायर की मनमोहक भूमि में एम्बर नाम का एक जिज्ञासु छोटा अजगर रहता था। अंगारे के पास चमचमाते तराजू थे जो कीमती रत्नों की तरह चमकते थे और रोमांच से भरा दिल था। एक दिन अपने घर के पास जादुई घास के मैदान की खोज करते समय एम्बर को दो प्राचीन ओक के पेड़ों के बीच छिपा हुआ एक रहस्यमय पोर्टल मिला। अपने पंखों को बहादुरी से फड़फड़ाते हुए उसने इसके माध्यम से उद्यम करने का फैसला किया। दूसरी ओर उसने खुद को गिगलैंड के सनकी दायरे में पाया। गिगलैंड एक ऐसी जगह थी जहां हंसी की भाषा थी और पेड़ों से लेकर फूलों तक सब कुछ एक आनंदमय धुन पर नाचता हुआ प्रतीत होता था। एम्बर ने स्क्वीकी नाम की एक शरारती बात करने वाली गिलहरी और हुट्सवर्थ नाम के एक बुद्धिमान बूढ़े उल्लू से दोस्ती कर ली। साथ में तीनों ने प्रसिद्ध गिगलबेरीज को खोजने की खोज शुरू की। जादुई फल कहा जाता है कि जो कोई भी उन्हें चखता है उसके लिए अनंत खुशी लाता है। उनकी यात्रा उन्हें गुदगुदी डेजी के खेतों से होते हुए गिगल्स के पुल के पार और चकल्स की गुफा में ले गई। एम्बर, स्क्वीकी और हुट्सवर्थ उन चुनौतियों का सामना करते रहे जिन्होंने उनके साहस और चतुराई की परीक्षा ली। रास्ते में उन्होंने दोस्ती, दयालुता और छोटे-छोटे पलों में खुशी ढूंढने का महत्व सीखा। अंत में मनोरंजक रोमांच की एक श्रृंखला के बाद वे गिगलबेरी पेड़ पर पहुंचे, जहां भूमि पर सबसे अधिक हंसी पैदा करने वाले फल उगते थे। अपनी आंखों में एक जादुई चमक के साथ उन्होंने मुट्ठी भर गिगलबेरीज तोड़ ली और उन्हें गिगलैंड के प्राणियों के साथ बांट दिया। जैसे ही घास के मैदानों में हंसी गूंजने लगी, एम्बर को एहसास हुआ कि गिगलैंड का असली जादू सिर्फ गिगलबेरीज में नहीं था, बल्कि उस खुशी में था जिसे उन्होंने छुआ था। हंसी और नए ज्ञान से भरे दिल के साथ एम्बर, स्क्वीकी और हुट्सवर्थ ने गिगलैंड को विदाई दी, यह जानते हुए कि उनके साहसिक कार्य की स्मृति हमेशा उनके चेहरे पर मुस्कान लाएगी। और इसलिए एम्बर अपने साथ दोस्ती, दयालुता और हंसी के संक्रामक जादू का सबक लेकर स्पार्कलशायर लौट आया। उस दिन से जब भी स्पार्कलशायर में किसी को थोड़ी खुशी की जरूरत होती, एम्बर गिगलैंड की कहानी साझा करता, यह सुनिश्चित करता कि उस सनकी क्षेत्र की मनमोहक हंसी उनके दिलों में बनी रहे।